हेलो भाई मैं वांकित आज की इस वीडियो में हम कंपेरिजन करने वाले हैं बजाज की सीटी वन टेन एक्स और हीरो की एचेव डिलक्स में सीटी वन टेन एक्स हाली में लाँच हुआ इंडियन मार्केट में और इसको लोग काफी पसंद कर रहे हैं इसके लुक की वज़े से और इसका मुकाबला हीरो की एचेव डिलक्स है क्योंकि वो भी इसी सेग्मेंट में आती है और इस वीडियो में हम इनी दोनों बाईकों को वेरेंट्स और कलर तो सिटी वं टेन एक्स में एक रिंट आता है चार कलर उप्शन के साथ और एचेव डिलक्स में चार वेरेंट्स आते है चेव कलर ओप्शन के साथ यहांपेश्य células लियोमार् ότιन और अब कमपेर कर लेते हैं कंढ़नों बाईकों का इंज़यन system आता है जिससे fuel on off करने का option मिल जाता है और यह दोनों बाइक के 4-speed manual gearbox के साथ आती है और दोनों ही बाइकों में कीकस्टाट और सिलफ़स्टाट का दोनों का option मिल जाता है और अब compare कर लेते हैं इन दोनों बाइकों का power यहां पर पावर और टॉर्क के मामले में सिटी 110 एक्स आ गया है क्योंकि इसमें थोड़ा सा powerful engine दिया गया है और अब फ्यूल एफिजन सी compare कर लेते हैं इन दोनों और अब इन दोनों बाइकों का breaking system का नाम अलग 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 अलेकिन काम एक है CT110-X के front में आपको 130 mm का drum मिलता है और rear में 110 mm का drum मिलता है और HF Deluxe के front में आपको 130 mm का drum मिलता है और rear में भी 130 mm का drum मिलता है दोनों ही bikes में सिर्फ drum brakes आते हैं, dicks brake का option नहीं दिया गया है tyre size अभी इन दोनों बाइकों का compare कर लेते हैं CT 110 X में 17 इंच का tube tire आता है और HF Deluxe में 18 इंच का tubeless tire आता है CT 110 X का front का tire का profile 2.25 x 17 है और rear का profile 3.00 x 17 है और HF Deluxe में front और rear का tire दोनों same ही है जिसका profile 2.25 x 18 है एक वर फिर से आपको बतायता हूं CT 110 X में tube tire आता है और HF Deluxe में tubeless tire आता है और rear में SNS का जो की spring in spring का suspension दिया गया है जो की 100 mm wheel travel है और HF Deluxe में front में teleoscopic hydraulic shock absorber suspension दिया गया है और rear में two step adjustable hydraulic shock absorber suspension दिया गया है दोनों ही बाइक का suspension अपने अपने जगा पे सही है लेकिन CT 110 X का थोड़ा सा ज्यादा comfortable suspension दिया गया है और अब इन दोनों बाइकों का dimension compare कर लेते हैं तो CT 110 X का करवेट 118 kg और HF Deluxe का करवेट 109 kg से 112 kg तक है overall length CT 110 X का 1998 mm और HF Deluxe का overall length 1965 mm है overall width CT 110 X का 713 mm है और HF Deluxe का overall width 720 mm है overall height की बात करें तो 1090 mm CT 110 X का है और 1045 mm HF Deluxe का overall height है wheelbase CT 110 X का 1280 mm है और 1235 mm wheelbase HF Deluxe का है ground clearance 170 mm CT 110 X में है और 165 mm ground clearance HF Deluxe में है CT 110 X का seat height 812 mm है और HF Deluxe का seat height 805 mm है और अब इन दोनों बाइकों के features देख लेते हैं तो CT 110 X में hyalogen headlamp के साथ LED DRL भी दिया गया है और HF Deluxe में सिर्फ hyalogen headlamp दिया गया है LED DRL नहीं आता इस बाइक में और दोनों ही बाइकों का till light और indicator में hyalogen bulb दिया गया है CT 110 X में analog meter मिलता है जिसमें basic features दिया गया है speedometer, auto meter, fuel gauge, neutral light, high beam light, engine malfunction और HF Deluxe में भी analog meter मिलता है जिसमें speedometer, auto meter, neutral light, side stand light, high beam light, engine malfunction यही सब आपको basic features मिलता है इन दोनों बाइकों के meter console में और CT 110 X में crash guard दिया गया है जो थोड़ा अलग design कहा है और उसको उपर में rubber का grip भी दिया गया है और HF Deluxe में भी crash guard दिया गया है जो steel color की finishing के साथ है इसके अलावा CT 110 X में engine call cover दिया गया है जो engine को काफी protect करता है लेकिन HF Deluxe में engine call cover नहीं दिया गया है CT 110 X में दोनों side premium footback दिया गया है लेकिन HF Deluxe में सिर्फ 1 side premium footback दिया गया है और CT 110 X में black color की yellow wheel offer करती है 바자ङ और HF Deluxe में silver color की yellow wheel offer करती है Hero इसके अलावा CT 110 X में tank pad दिया गया है जो की δोनों side है लेकिन HF Deluxe में किसी side tank pad नहीं दिया गया है तो ये थी इन दोनों बाइकों का features में different, इन दोनों बाइकों में basic features दिये गए हैं क्योंकि इन दोनों बाइकों का कुछ ज्यादा price नहीं है और अब बात कर लेते हैं इन दोनों बाइकों का price के बारे में, तो City 110X का daily exorum price जुलाई महिने की 16,879 रुपय है पहले इसका exorum price 55,000 के आसपास था लेकिन जुलाई महिने में बजाज ने सारी गाड़ियों के price बढ़ा दिया है अगर आपको इसके बारे में पूरी details में वीडियो देखना है तो मैंने पहले ही बना दिया है, लिक डिक्स्रिप्सन में जाके देख लें बात करे City 110 X की डेली honor price की तो 73,165 रुपय तक इसकी honor price है दिल्ली में वहीं HF डिलस का डेली exorum price 51,900 रुपय से सुरूओके 63,225 रुपय तक चली जाती है और honor price 16,179 रुपय से सुरूओके 74,291 रुपय तक चली जाएगी और इन दोनों bikes का engine maintenance और service cost बिल्कुल सेम है तो आपको इन दोनों bikes में से कौन सा bike पसंद है कमेंट करके जरूर बताएं और भी अगर आपको किसी bikes पे comparison वीडियो चाहिए तो वो भी कमेंट करके बता देता कि हम उस topic पे वीडियो बना सके आपके लिए अगर आपने अभी तक bikes review point चैनल को सब्सक्राइब ने किया तो bikes से जूड़ी हरेक information पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद थैंक्यू सो मच